हेलो एवरीवन, मैं मिथुन सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। झारखंड में JTET equal to CTET, जी हाँ, आपने सही सुना है थंबनेल में। ये जो बातें मैं लिख रहा हूँ इसके पीछे का क्या बेस है, इस वीडियो में हम लोग जानने की कोशिश करेंगे। और बाय the way, Jharkhand में कुछ भी अगर आंदोलन के माध्यम से कुछ हो सकता है या कुछ अच्छी चीज़ें घटित हो सकती है तो उसके पीछे सिर्फ और सिर्फ छात्र आंदोलन से ही उन चीज़ों को कराया जा सकता है। आगे बढ़ेंगे वीडियो में, उससे पहले जे टेट 2012 और 16 के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को आप परचेज कर सकते हो। यहाँ से मेरी ईमेल आईडी देख लो, your Mithun Singh at the rate Gmail dot com पर मेल कर सकते हो। If you are Instagram then do follow me at the rate I Mithun Singh, वहाँ से जो है क्वेश्चन पेपर के लिए इंक्वायरी कर सकते हो। By the way question paper solution के साथ आपको मिल जाएगा। आगे देख लीजिए अब लेटर में क्या बातें लिखी गई और मैंने ये बातें कैसे आपके साथ शेयर करी कि JTET equal to CTET Jharkhand में होगा। यहाँ से आप देख लो, यहाँ से देख सकते हो विधायक गिरिडीह के लिए, ये गिरिडीह से विधायक हैं झारखंड सरकार में, और इन्होंने सचिव को, झारखंड के जो सचिव हैं स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग झारखंड सरकार को छः छः को इन्होंने जो है लेटर लिखा है। और लेटर में इन्होंने क्या बातें लिखी है वो हम लोग देख लेते हैं एक बार। सीटेट उत्तीर्ण अध्यापकों के संबंध में इन्होंने लिखा है, झारखंड प्रदेश सीटेट यानी कि जिन विद्यार्थियों का सीटेट हो चुका है उन्हें क्या किया जाए ना, उनके ऊपर सहानुभूतिपूर्ण विचार करना चाहिए और जेटेट के इक्विवेलेंट उनको जो है वैल्यू दी जानी चाहिए। तो ये बातें थी। बाय the way, आपको क्या लग रहा है इस मामले में, क्या आपकी राय है कि क्या झारखंड में पहले जेटेट परीक्षा ली जाए या फिर सीटेट वाले को भी वैलिड करार दिया जाए और आगे इन चीज़ों को लेकर जो भी जब भी जो पचास हज़ार की वैकेंसी आने वाली है, छब्बीस हज़ार और पच्चीस हज़ार दो चरणों में, वो की जानी चाहिए। तो आपका क्या राय है इस मसले पे, आप अपनी राय को कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। डेमोक्रेसी है, your opinion matters most. तो वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। Have a good day.